It is amplifier based school bell timer. इसे प्रोग्राम कैसे करते हैं अब यह हम जानेंगे। क्लोज। यहाँ पे मेनू बटन है, मेनू बटन प्रेस करेंगे। जैसा कि देख सकते हैं सेट शेड्यूल, इसमें तीन शेड्यूल है, मोड भी बोल सकते हैं, summer mode, winter mode and exam mode. आप प्लस और माइनस बटन को यूज करके आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपको समर मोड में प्रोग्राम करना है तो समर मोड सेलेक्ट करके सेव बटन दबाना है। जब तक सेव नहीं दबाएंगे तब तक सेव नहीं होगे। फिर से मेनू दबाना, जैसा कि देख सकते हैं अपडेट टाइम, अपडेट टाइम जो भी उस समय का टाइम होगा आप इसमें सेट कर सकते हैं प्लस और माइनस बटन को यूज करके। आवर से मिनट पे शिफ्ट करने के लिए नेक्स्ट बटन का यूज करना है, प्लस माइनस। अगर आपको वापस इस पे आना है तो नेक्स्ट बटन का यूज करना है। जब टाइम आपका सेट हो जाएगा तो मेनू बटन दबाएंगे, बाहर निकल जाएंगे, सेव नहीं होगा, सेव बटन दबाना है आपको। अब सेव हो गया टाइम। अगेन मेनू दबाएंगे, अपडेट डेट आ गया। Same like time plus minus button को यूज करना है, नेक्स्ट बटन को यूज करके शिफ्ट करना है। डे यहाँ पे है ट्यूसडे, प्लस करेंगे तो Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, plus minus button को यूज कर सकते हैं। मेनू दबाएंगे, बाहर निकल जाएंगे, सेव नहीं होगा, सेव बटन दबाना होगा। Again press down to add bell, bell add करने के लिए हमें डाउन बटन प्रेस करना होगा। डाउन बटन प्रेस किया, ये आ गया nineteenth number bell. Actually 18 bell इसमें ऑलरेडी प्रोग्राम्ड है। नाइनटीन्थ बेल, टाइम है टेन आवर टेन मिनट। इसे हम चेंज करते हैं, हमने 18 बजकर शाम को 6 बजे नेक्स्ट 15 मिनट तक शाम का 6:15 का बेल लगा दिया। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं daily, daily means a bell per day बजेगी, संडे को भी। इसे चेंज करना है तो प्लस मंडे, अगर मैंने मंडे कर दिया तो सिर्फ मंडे को बजेगी। इसी प्रकार Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday to Friday इसमें कर देंगे तो मंडे टू फ्राइडे बजेगी, सैटरडे संडे नहीं बजेगी। मंडे टू सैटरडे अगर ये सेलेक्ट करेंगे तो मंडे टू सैटरडे बजेगी, संडे नहीं बजेगी, और इसमें डेली बजेगी। मैंने डेली में कर दिया और सेव बटन दबाना होगा। सॉरी, डेली के आगे आप देख रहे हैं 5 नंबर फाइल, इट मीन्स जो इसके अंदर मेमोरी है उसकी पांचवी फाइल बजेगी। आपके पास मेमोरी की एक लिस्ट होगी, वो फाइल नंबर आपको प्लस माइनस सेलेक्ट करना है।
जो फ़ाइल नंबर चाहिए वो फ़ाइल नंबर सेलेक्ट करना है। उसके बाद इसमें आगे बढ़ेंगे मोड। ये जो हमने बेल प्रोग्राम किया किस मोड में बजेगी, समर में, विंटर में, एग्ज़ाम में। अगर इसे हमने विंटर कर दिया तो ये समर मोड में नहीं बजेगी। अगर हमारा मशीन समर मोड में काम कर रहा है तो नहीं बजेगी, विंटर में ही बजेगी। एग्ज़ाम में कर दिया तो सिर्फ़ एग्ज़ाम मोड में बजेगी। यानी समर, विंटर, एग्ज़ाम तीनों ही मोड की प्रोग्रामिंग रेंडमली आप कर सकते हैं। कोई भी टाइम, कोई भी डे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है कि पहले समर मोड का करना है, एग्ज़ाम का करना है, विंटर का करना है या डेली का करना है, मंडे का करना है। जो मन में करे आपको जो टाइम डालना है वो आप डालिए। जो डे सेलेक्ट करना है सेलेक्ट कीजिए, जो मोड सेलेक्ट करना है सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद सेव बटन दबाना अनिवार्य है। अगर ये नहीं दबाएँगे सेव नहीं होगा। जैसे ही सेव दबाएँगे 19 के बाद 20 नंबर आएगा। ऐड बेल दबाएँगे तो 20 देखिए आ गया। और 20 सेव नहीं करना है तो मेनू दबाकर बाहर निकल जाइए। अब आता है modify bell. Press down to modify. Modify तब यूज़ करते हैं जब हमें लगता है कि जो हमने बेल ऐड किया उसमें कुछ चेंजेस करना है या क्रॉस चेक करना है। डाउन बटन दबाया, ये आ गया बेल नंबर वन, नौ बजकर दस minute daily, one number file summer. अब यहाँ पे हम डाउन बटन दबा करके चेक कर सकते हैं, दूसरा बेल, तीसरा, चौथा, इस प्रकार। अभी जो हमने बेल ऐड किया था नाइनटीन्थ नंबर पे, वहाँ पे जा रहे हैं। नाइनटीन्थ नंबर बेल, अठारह बज के पंद्रह मिनट, इवनिंग छः पंद्रह डेली, आठवें नंबर फ़ाइल एग्ज़ाम मोड में किया था। इसे अगर चेंज करना है तो प्लस करके फिर से सेव दबाना है। अब ये सेव हो जाएगा। बाहर निकलने के लिए जब इसे डाउन दबाएँगे, नाइनटीन्थ के बाद बेल है नहीं, नो बेल टू शो आ जाएगा। मेनू बटन दबाएँगे, बाहर निकल जाएँगे। वह डिलीट बेल, किसी बेल को डिलीट करना है तो press down to delete bell, down button press किया और जो फ़ाइल डिलीट करना उस फ़ाइल पे हम जाएँगे डाउन बटन प्रेस करके। से पंद्रह नंबर फ़ाइल या उन्नीस नंबर फ़ाइल डिलीट करना है, वन आ गया। उन्नीसवां नंबर फ़ाइल जो हमने प्रोग्राम किया था, मॉडिफाई किया था अठारह के बाद उन्नीस, उसे हम डिलीट कर रहे हैं। डिलीट करने के लिए सेव बटन दबाना होगा। Delete successfully. Again menu button दबाएँगे, बाहर निकल जाएँगे। ये तो हुआ प्रोग्रामिंग का। इसके अंदर कुछ अदर फीचर्स भी है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाते हैं।